जोहार दोस्तों, आप सभी को यह नोटिस मिल चुका होगा कि 21 जनवरी और 28 जनवरी को परीक्षा होगी 2024 में। लेकिन क्या आपको लगता है कि 21 जनवरी और 28 जनवरी को परीक्षा होगी? अगर हाँ तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा, और अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। जितने भी है, जितने भी आप सब हैं, मैं सभी छात्रों से कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सकता है ना शेयर करने की आप कोशिश करिएगा, क्योंकि अगर ये वीडियो हर एक छात्र तक जब तक नहीं पहुंचेगा तब तक झारखंड में कोई परीक्षा नहीं होगी। अब कहेंगे सर ये कैसा सवाल आपने कर दिया कि वीडियो नहीं पहुंचेगी तो परीक्षा नहीं होगी। बिल्कुल वैसा ही मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूं ताकि आपके आंखों में जो पर्दा है वो शायद ठीक हो जाए, मतलब हट जाए आपके आंखों से पर्दा। जी हाँ, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि देखो, हमारा JSSC CGL का जो Notification है वो 2016 से चलता आ रहा है। अब ये अभी फिल 2016 से लेकर के अभी अगर हम बात करें तो 2023 और 24 में चला गया परीक्षा तिथि। तो ये मौका है या धोखा, आगे हम बात करते हैं। सबसे पहले तुम देखो 2016, 2019, 2017, 18, 2022, अब हम आ जाते हैं 2023 में कि कितनी दफा 2022-23 में नो, आ, ये नोटिस आया है कि परीक्षा होगी। ठीक है, सबसे पहले कहा गया कि 21 जनवरी को हम लेंगे परीक्षा, कब? 2023 में ये कहा गया। देख लो, आज से ठीक एक साल पहले नोटिस आता है JSSC की ओर से कि हम 21 जनवरी 2023 को परीक्षा लेंगे। उसके बाद हम यहां पर आ जाते हैं, वो परीक्षा पोस्टपोन्ड हो जाता है। ठीक है, फिर परीक्षा आ जाता है हमारा कि 14 और 15 अक्टूबर को लेंगे, फिर दिसंबर में लेंगे, है ना, यानी कि अगर हम बात करें तो आ, सितंबर में लेंगे। पहले हमारा जनवरी में, फिर सितंबर में, फिर अक्टूबर में, और अभी अगर हम बात करें तो दिसंबर में पिछला बार अनाउंस हुआ था 16 तारीख और 17 तारीख। और अभी रिसेंटली की अगर हम बात करें, कल के न्यूज़ की अगर हम बात करें तो कल इन्होंने कहा है कि 21 जनवरी से लेके हम 28 तारीख तक परीक्षा लेंगे, 28 और 21 को लेंगे। तो क्या लग रहा है तुम्हें कि ये जो पूरा सिलसिलेवार चलता हुआ आ रहा है, पूरा मतलब समझ लो कि एक 10 साल होने को है, सिर्फ डेट पे डेट मिले जा रहा है, तो क्या ये परीक्षा होगी? आप खुद समझदार हैं इसके लिए। ठीक है, अब सर परीक्षा नहीं होगी तो हाथ पे हाथ धरे बैठ भी नहीं सकते हम लोग। अगर तुम्हें लगता है कि नहीं हम पढ़ैया कर लेंगे और परीक्षा तो हो ही जाना है, तो शायद ये गलत सोच रहे हो। ठीक है, मैं ऐसा मजबूर होकर के इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि अब आपको आगे आना पड़ेगा। झारखंड के तमाम छात्रों से ये हमारा गुजारिश रहेगा कि अगर आप एक दिन का समय देंगे तो झारखंड की तस्वीर बदल जाएगी। अब ये अगर आप, आपको लग रहा होगा कि ये डायलॉग है, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपका एक दिन का समय, इस पूरे झारखंड राज्य की तस्वीर बदलेगी, झारखंड के छात्रों को उनका हक और अधिकार मिलेगा। इसके लिए आपको करना क्या है मैं आपको स्पष्ट बता देता हूं। 15 दिसंबर याद रख लीजिएगा आप सभी छात्र, 15 दिसंबर को आपको रांची JSSC ऑफिस आना है। अब आ करके क्या करना है वो भी मैं आपको समझा देता हूं। देखो, आप झारखंड के किसी भी कोने में रहते हो, आपको रांची आना ही होगा। अगर आपको लगता है कि और लोग जाएगा, हम नहीं जाएंगे तो काम बन जाएगा, तो शायद आप गलत सोच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपका अधिकार आपको मिलेगा तभी जब आप आएंगे। पिछली बार भी हम लोगों ने आंदोलन किया था और वो कामयाब भी हुआ था। तो जब जब आप लोग आगे आइएगा, क्योंकि ये छात्रों की लड़ाई है, आपको आगे आना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो सभी शिक्षकगण, सभी छात्रगण, ये सभी ने डिसीजन लिया है कि वो 15 तारीख को, यानी कि 15 दिसंबर को वो रांची आएंगे, JSSC कार्यालय के पास आएंगे और अपनी मांगों को रखेंगे। शांतिपूर्ण तरीके से हम अपनी मांगों को रखेंगे। JSSC से हमारी बातचीत होने की कोशिश रहेगी, लेकिन हमें सबसे बड़ा चीज ये है कि बातचीत करने के लिए तो कोई भी चला जाएगा, दो आदमी चल जाएगा, उससे भी वहां कोई बातचीत कर लेगा, लेकिन हमें इस गवर्नमेंट को, इस JSSC को यह दिखाना है कि हम अब सोए नहीं हैं, हम जागे हैं। और अगर आप गलत करेंगे तो हम सभी आपके पास आएंगे इसका जवाब मांगने के लिए कि आखिर ये हो क्या रहा है। तो रांची सभी छात्रों को आना है और 15 तारीख को आना है। ये आपके स्क्रीन के ऊपर कुछ क्यूआर कोड दिख रहे होंगे, ये कुछ क्यूआर कोड इसीलिए है ताकि आप इस आंदोलन को सफल बनाने के लिए जो भी आपके पास अमाउंट है एक हेल्प के तौर पे कर सकते हैं। ये दोनों क्यूआर कोड पे आप पेमेंट करके हेल्प कर सकते हैं आंदोलन का। ये मेरा क्यूआर कोड नहीं है, मैं आपको स्पेशली बता देना चाहता हूँ। किसी दो लोगों का चुना गया है, एक विनय करके हैं और एक आ, कोई हैं विनय जी और कुछ हैं, उनका नाम याद नहीं आ रहा है। तो इन दोनों के अकाउंट में जा रहा है और एक एक डिटेल, एक एक जितने भी खर्च होंगे उसकी राशि आप लोगों को बता दी जाएगी, उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आप सभी को आना है। अगर आपको लग रहा होगा कि सर हम भाषण दे रहे हैं, ऐसा आपको लग रहा है, कुछ नहीं करना है। देखो, 15 तारीख को आप रांची आ जाओ, JSSC कार्यालय, हमें एकजुट होकर के, ठीक है, मतलब शांतिपूर्ण तरीके से वहां पर आना है और अपनी मांगों को रखना है। और मांग क्या क्या होंगे ये भी जान लीजिए कि JSSC CGL का फाइनल EXAM DATE कब होगा, क्योंकि आपको भी पता है 21 जनवरी को सीटेट की परीक्षा है, बैकलॉग की परीक्षा है, 28 जनवरी को बहुत सारे एग्जामिनेशंस हैं। इसीलिए हमें ये छलावा नहीं चाहिए, हमें डेट पे डेट नहीं चाहिए, तारीख पे तारीख नहीं चाहिए, ठीक है। एक्साइज कांस्टेबल का कोई कुंडली पता ही नहीं है। 2019 में एक बार परीक्षा भी हुई, उसको रद्द कर दिया गया, कोर्ट में केस चल रहा है, उसका चलो अलग मैटर है। अभी नया विज्ञापन आया, उसका कोई कहानी नहीं है, ना दौड़ का सुखबुकाहट है। हम टीचर हैं, आके कहते हैं कि दौड़ते रहो बाबू, क्योंकि अब हो जाएगा। यहाँ गोड़ दौड़ लिया है सब, दौड़ दौड़ के घुटना चुरा गया है, लेकिन कुछ नहीं, बोल कैलेंडर आता है, डेट पकड़ा देता है कि लीजिए इतना तारीख को परीक्षा दौड़ होगा। अब बच्चा लोग दौड़ने लगता है, फिर डेट आता है, फिर दौड़ाते रहता है। अब आदमी जिंदगी भर दौड़ते रहे कि दुनियादारी काम कुछ है, ठीक है। एलडीसी का विज्ञापन के लिए भी हम लोग मांग करेंगे, क्योंकि विज्ञापन आ चुका है, डेट काहे नहीं भरा रहा है, फॉर्म काहे नहीं भरा रहा है, ठीक है। बाकी जितने भी अनफेयर एग्जामिनेशंस की जो बातें हो रही हैं, चाहे वो पीजीटी हो चाहे वो नगरपालिका हो, इसे हम लोग ठीक करने की बात कहेंगे। Jharkhand POLICE का विज्ञापन और ये सारा कुछ हम लोग यहाँ पर डिमांड करेंगे। तो आपकी जो यूनिटी है वो यहाँ पर सरकार को मजबूर करेगी। मैं आपको बता रहा हूं, ये एग्जामिनेशन जो डेट आया है ना, ये आपकी यूनिटी ने दिलाया है एग्जामिनेशन डेट, नहीं तो इतना जल्दी नहीं आने वाला था। मान लो म्युनिसिपल वाला कैंसिल हुआ, एग्जाम डेट आया है अभी तक नहीं आया, लेकिन सीजीएल का एग्जाम डेट कल क्यों आया? इसीलिए आया क्योंकि उन्हें भी पता है कि बच्चे जो हैं वो अब नहीं मानने वाले हैं। इसीलिए मैं आप सभी छात्रों को कह रहा हूं, ये एग्जाम डेट पर मत जाना, एक दिन समय निकालना और एक दिन इस आंदोलन को सफल बनाना। सफल बनाना, अपनी उपस्थिति दर्ज कराना है और वहां पे जा करके सभी को शांतिपूर्ण तरीके से, कोई भी उग्र नहीं होगा, मैं आपको पहले भी बता दे रहा हूं, कुछ भी गलत टिप्पणी भी नहीं करेंगे। वहां पर शांतिपूर्ण तरीके से हम अपनी मांगों को रखेंगे, जो हमारे संविधान में आंदोलन का जो हमें अधिकार प्राप्त है, उन सब चीजों को हम लोग यहाँ पर करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो सभी छात्रों से ये हमारा गुजारिश है, और अगर तुम नहीं जा रहे हो तो तुम समझ लेना कि तुम अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। एक यूनिटी दिखाओ, सभी छात्र आओ और अपना जो है ना, मतलब तुम जान लेना, मैं आपको विश्वास दिला रहा हूं कि आपके एक हो जाने से सरकार पे प्रेशर बनेगा। चूंकि चुनाव का वक्त होगा 2024, जब छात्रों की एकता दिखेगी ना सरकार, तो वो खुद कहेगी कि रे जल्दी ले ले, ठीक है। अब एकता नहीं दिखाओगे तो वो खुद बोलेगा कि अरे दो चार को भीड़ लान ले है, कोई दूसर पार्टी के है, तो यही बोल के निकल लेगी। इसीलिए हमें यूनिटी दिखाना पड़ेगा, सिर्फ घरवा में बैठ करके मैसेजवा करने से नहीं होगा, समझ में आ रहा है कि नहीं? और ना ही आपको सिर्फ कमेंट करने से, बकर बकर करने से कुछ होगा, वहां तुम्हें पहुंचना होगा। इस आंदोलन को हमें कुछ नहीं करना है, वहां पे जाना है और सिर्फ अपनी मांगों को रखना है, और हमें इसके बाद क्या आउटपुट मिलता है ये हम लोग उसी दिन देख लेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये चीज हम सब छात्रों को करना है। I hope guys कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और जो भी छात्र हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, क्यूआर कोड दिखाया, इस पे आप हेल्प कर सकते हैं ताकि आंदोलन को सक्सेसफुल बनाया जा सके। वहाँ पे कुछ मैनेजमेंट की भी ज़रूरत पड़ती है, बहुत लोगों को बस से भी भेजा जाता है, कभी-कभी ज़रूरत पड़ता है तो इस पे आप हेल्प करिए ताकि आंदोलन सक्सेसफुल हो। ये हमारी लड़ाई, हम सबकी लड़ाई है, मतलब छात्रों की लड़ाई है, वरना आपको डेट मिलते जाएगा 2024, अभी पता चलेगा कि आपका 2026, फिर मतलब 2024 के बाद फिर चुनाव, फिर फलना, तो फिर चिलना। हमें बस प्रेशर बनाना है और ये बात कहना है कि परीक्षा तिथि जो अनाउंस हुई है या नई परीक्षा तिथि अनाउंस करके परीक्षा उसी दिन कराइए, ठीक है। इसके लिए ज़रूरी है आपकी यूनिटी, आपकी ताकत, आपका एक साथ होना। अब कोई दो दो पार्टी में बल बदल जाएगा तो गलत है, वो फिर कुछ मतलब नहीं है उसका। हमें कुछ नहीं करना, हमको सब छात्रों को एक साथ मिलकर रहना है, एकदम भाई भाई वाला सिचुएशन क्रिएट करना है कि नहीं, हमारा पंद्रह को एक साथ रह करके अपनी बातों को रखना है और हमें सही इसका आंसर चाहिए कि कब किसका विज्ञापन आएगा, कब इसका रिजल्ट आएगा, कब इसका एग्जाम होगा, फाइनल डेट चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। आशा करूंगा मेरी बातों को आप मानेंगे और इस चीज़ पे अमल करेंगे। ये आप लोगों की ही लड़ाई है, छात्रों की लड़ाई है और हम इसमें कामयाब ज़रूर होंगे, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्द वीडियो में एक नए सेशन में, जहाँ पर हम कुछ और प्रमुख चीज़ों पर बातें हम लोग करेंगे। धन्यवाद।